नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेश शुक्ला और मेरे चैनल Dr Jyotish में आपका स्वागत है। कुछ लोगों की कंप्लेंट थी और कंप्लेंट वो सही भी थी कि मेरे मेरे जो वीडियो हैं वो कुछ देर से पड़ते हैं। तो उसका मुख्य कारण ये है कि जितना भी कंटेंट होता है उस योग से संबंधित मैं पूरा देने की कोशिश करता हूँ। कभी-कभी हो सकता है कुछ बच जाता है तो मैं अगले वीडियो में वो आपको बता देता हूँ। तो इसी वजह से कभी-कभी वीडियो देर से पड़ते हैं, पेशेंट भी देखने होते हैं तो थोड़ी बहुत जो घरेलू समस्याएं वो भी आ जाती हैं, पेशेंट भी देखना है, बाकी जो काम है वो भी करने हैं, तो उसकी वजह से भी वीडियो दे, देर से होते हैं। लेकिन मेरी पूरी कोशिश रहती है जो भी मैं आपको कंटेंट दूं वो पूरा दूं। अभी इससे पहले हम लोग ने दरिद्र चांडाल योग पढ़ा था और चांडाल योग ने कुछ लोगों ने पूछा था कि अगर गुरु की राशि हो उसमें चांडाल योग बनने लगे तो क्या बनेगा? बिल्कुल बनेगा। हाँ, ये होगा जब वो गुरु की राशि होगी, धनु या मीन में राहु आ गया है, तो होगा ये कि वो हंस योग का भी फल देगा और चांडाल योग का भी, तो वो आंशिक हो जाएगा। आज हम पढ़ेंगे दरिद्र योग। आपके एस्ट्रोलॉजर इसके बारे में बताते रहते होंगे, हो सकता है आपको कि आपके में दरिद्र योग बन रहा है। तो दरिद्र योग है क्या? अगर सेकंड भाव और नवें भाव का स्वामी, नवें भाव का स्वामी और सेकंड का हमारे यहां शुक्र है, ये अगर 6, 8, 12 में बैठ जाएगा तो हमारे यहाँ ये कहलाएगा दरिद्र योग। तो क्या दरिद्र योग में जो जातक वो दरिद्र रहता है? ऐसा नहीं है। ये जो स्थान है ये भाग्य का है, ये धन संचय का। तो अगर शुक्र की दशा आ जाएगी तो ये जो दुर्योग है यानी धन संचय, धन संचय का होता है ये, तो उस समय धन का जो आपका व्यय है यानी खर्चे हैं वो बढ़ जाएंगे। इसका केवल इतना ही मतलब है। ऐसा नहीं है कि जिंदगी भर आप दरिद्र रहेंगे। जो हमारे तथाकथित एस्ट्रोलॉजर बताते हैं कि आप में दरिद्र योग है, आप जिंदगी भर दरिद्र रहेंगे, ऐसा नहीं है। केवल इतना होगा, जब शुक्र की दशा आएगी तो धन का संचय नहीं हो पाएगा, धन ज्यादा से ज्यादा व्यय होगा। अब ये आंशिक कब होता है? इस पे अगर शुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ जाए, मान लिया गुरु की यहां पड़ जाए, गुरु की दृष्टि पड़ने लगी शुक्र पे, तो ये योग आंशिक हो जाएगा। शुभ ग्रह इसके साथ भी हो सकते हैं, मान लिया यहां भी बैठ जाएं, तब भी ये जो योग है वह आंशिक ही रहेगा। कभी-कभी सेकंड और नवें का स्वामी अलग भी हो सकता है। थोड़ी देर के लिए मान लिया मैं इसको चेंज कर दे रहा हूं। अब देखिए इसको चेंज करने पर क्या होगा। यहां सेकंड भाव का स्वामी चंद्रमा हो गया और यहां शनि हो गया। अब अगर ये दोनों ही छः आठ बारह में बैठ जाएंगे, दोनों ही अगर छः आठ बारह में बैठ जाएंगे तो दरिद्र योग कहलाएगा। लेकिन इनमें से अगर एक भी किसी अच्छी पोजीशन पे बैठ जाएगा, केंद्र या त्रिकोण मान लिया, तो वो योग आंशिक हो जाएगा। ऐसा नहीं कि जिंदगी भर आप दरिद्र रहेंगे। जब इनकी दशा आएगी तो आपका व्यय बढ़ जाएगा। ये धन संचय का स्थान है। अब आप कहेंगे ये क्यों नहीं लिया, ये है आय का स्थान। आप जो बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं, इसलिए इस स्थान को नहीं गिना जाएगा, केवल सेकंड और जो नाइन्थ स्थान है उन्हीं को गिना जाएगा। तो ये आंशिक भी इस कंडीशन में बनता है और पूर्ण भी बनता है। अब मान लिया कि ये किसी बुरे ग्रहों, राहु, मंगल यानी पाप ग्रह जिसको कहते हैं, उनके साथ हो जाएगा तो ये दुर्योग और बढ़ जाएगा।
और शुभ ग्रहों की दृष्टि में ये योग कम हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप जिंदगी भर दरिद्र रहेंगे, धन का संचय कम होगा। आप कमाएंगे तो जरूर, लेकिन आपके बैंक में धन कम इकट्ठा होगा। इसका केवल इतना ही मतलब है। दरिद्र योग का ये मतलब नहीं कि जिंदगी भर आप दरिद्र रहें। कोई आपको बताए कि आप जिंदगी भर दरिद्र रहेंगे क्योंकि दरिद्र योग है, तो ऐसा नहीं है। कोई एस्ट्रोलॉजर आपको बताए कि ज़िंदगी भर आप में दरिद्र योग बन रहा, दरिद्र योग नहीं है। आंशिक भी हो सकता है, पूर्ण भी हो सकता है और उसका कैंसिलेशन भी हो सकता है। कैंसिलेशन में हमने बताया कि शुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ने लगे तो आंशिक से भी कम हो जाएगा, 10 से 15% ही असर रह जाएगा उसका। इससे संबंधित आपकी क्वेरी जो भी हो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, कमेंट करिएगा और मुझको विदा दीजिए। नमस्कार।